नमस्कार विद्यार्थियों, मैं मनीष नैनीवाल, सहायक आचार्य, राजकीय महाविद्यालय चौमहला। हम पढ़ रहे थे केशवदास द्वारा प्रणीत महाकाव्य रामचंद्रिका से लिए गए कुछ अंशों के बारे में। रामचंद्रिका से आज का प्रकरण है लंका कांड का प्रसंग, रावण अंगद संवाद। इससे पूर्व हमने लंका कांड के ही विभीषण शरणागमन प्रसंग का अध्ययन किया था, जिसमें विभीषण राम की शरण में आ जाते हैं। इसके बाद उसके आगे का प्रसंग जो आपके पाठ्यक्रम में लिया गया है वो है रावण अंगद संवाद। रावण और अंगद के बीच जो संवाद होता है उस प्रसंग को, यह भी रामचंद्रिका के लंका कांड का ही अंश है। प्रसंग स्क्रीन पर है। यह चित्रपदा छंद में है। रावण और अंगद के मध्य संवाद हो रहा है। प्रसंग है कि अंगद जो हैं वो राम का दूत बनकर, राम का संदेश लेकर के रावण के दरबार में उपस्थित होता है। तब अंगद और रावण के मध्य जो संवाद होता है उसी प्रसंग को यहाँ लिया गया है। रावण पूछ रहा है अंगद से, कौन हो पठे सो कौने, यहाँ तुम्हें कह काम है। तो अंगद रावण के प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं, जाति वानर लंक नायक दूत अंगद नाम है, कौन है वह बांदी के हम देह पूछी सबे दही। ये फिर से प्रश्न है रावण का, और फिर रावण के प्रश्न का जवाब अंगद के द्वारा, लंक जारी संहारी अच्छ गयो सो बात वृथा कहीं। तो यहाँ रावण और अंगद के मध्य संवाद है। अंगद राम का संदेश लेकर के रावण के दरबार में जाता है। युद्ध से पहले की यह बातचीत है दोनों पक्षों के मध्य। ये एक राजनीतिक कूटनीति से संबंधित संवाद है। किस प्रकार से दो राज्यों के मध्य बातचीत होती है।
वैसा ही प्रसंग है। तो दूत अंगद जब रावण के दरबार में उपस्थित होता है, तब उनका परिचय लेने के हेतु रावण पूछ रहे हैं, कौन हो? अंगद से पूछ रहे हैं कि तुम कौन हो? पठे सो कोने, पठे यानी भेजा, भेजना, सो कोने, तुम्हें किसने भेजा है? यहाँ तुम्हें क्या काम है और यहाँ तुम्हें क्या काम है? किस कारण से तुम्हें यहाँ भेजा गया है? तब अंगद रावण के प्रश्न का उत्तर दे रहा है, जाति वानर लंक नायक दूत अंगद नाम है, कि मैं जाति से वानर हूँ और लंक नायक का दूत हूँ और अंगद मेरा नाम है। अब लंक नायक का दूत, अब इसमें व्यंग्यात्मक बात है, लंक नायक का दूत के, लंक नायक तो रावण है, लंका का नायक तो रावण है, लेकिन यहाँ अंगद व्यंग्यात्मक तरीके से, ये यही कूटनीति है, लंका नायक का ही दूत अपने आप को बता रहा है। यहाँ वो भविष्य की घटना की तरफ संकेत कर रहा है कि आने वाले समय में लंका का नायक राम ही होने वाला है, और उससे भी आगे वाली घटना विभीषण के लिए, यानी लंका का नायक जब लंका को विजय कर लेंगे राम, तो उसके बाद लंका का नायक विभीषण होगा। उस तरफ संकेत करते हुए यहाँ अंगद कूटनीतिक तरीके से यह बात कह रहे हैं कि मैं लंक नायक का दूत हूँ। तो यहाँ उनका कहने का तरीका है कि भविष्य में लंका के नायक जो राम होने वाले हैं, मैं उनका दूत हूँ और मेरा नाम अंगद है। तो ऐसा जवाब सुन करके रावण फिर प्रश्न पूछता है, कौन है वह बांदी के हम देह पूछी सबे दही। अच्छा अच्छा, तो तुम उन साधुओं के दूत हो, राम के सेना के दूत हो, तो अच्छा ये बताओ कि वो कौन है, कौन है वह बांधी के जिसे हमने बांध लिया था। तुम्हारी सेना से एक वानर पहले आया था, उसको हमने बांध लिया था, तो वह कौन है जिसे हमने बांध लिया था। बांधी के हम देह पूछी सबे दही, दही यानी जला देना, देह यानी शरीर, पूछ यानी पूंछ। अच्छा ये बताओ कि वह कौन है जो पहले आया था और जिसे हमने बांध करके जिसकी पूंछ और उसकी सारी देह को हमने जला दिया था, दही, दही यानी जला दिया था, वो कौन था।
तो उसका जवाब फिर अंगद दे रहा है, लंक जारी संहारी अच्छ गयो सो बात वृथा कहीं। तो अंगद व्यंग्यात्मक तरीके से ही इसका जवाब दे रहे हैं, लंक जारी संहारी अच्छ, अच्छ यानी अक्षय कुमार, गयो सो बात वृथा कही। अच्छा अच्छा, वह जिसके, जिसकी तुम तो कह रहे हो कि जिसकी देह और पूंछ को तुमने जला दिया था, लेकिन उसने तो वहां जाकर कुछ और ही कहा है। उसने क्या कहा है? उसने तो कहा है कि लंक जारी, कि मैं लंका को जला कर आया हूँ, और संहारी अच्छ, और अक्षय कुमार को संहार करके आया हूँ। अक्षय कुमार जो रावण का पुत्र है अक्षय कुमार, उसका संहार करके, उसका वध करके और लंका को जलाकर मैं आ रहा, आ रहा हूँ। गयो सो बात वृथा कही। तो ऐसा उसने वहां जाकर कहा, तो क्या उसने झूठा कहा, झूठ कहा? क्या उसने गलत बात कही है ये? तो ये जो प्रसंग है, इसका जो जवाब है अंगद का, वो बहुत ही, एक तो वो प्रत्युत्पन्नमति तो है ही, साथ ही यहाँ व्यंग्यात्मक तरीके से कूटनीति का परिचय देते हुए जो बात कही जा रही है, जो उत्तर दिया जा रहा है अंगद का, वह बहुत ही प्रभावशाली है। अब इसके बाद फिर प्रश्न कर रहा है रावण। रावण फिर आगे पूछता है, कौन के सुत? अब उसने प्रसंग बदल लिया है। प्रसंग इसलिए बदल लिया है क्योंकि रावण को लग रहा है कि अब अपन कूटनीतिक तरीके से पिछड़ रहे हैं, हार रहे हैं। तब उसने फिर प्रसंग बदल बदल लिया और रावण फिर पूछता है, कौन के सुत? अच्छा अच्छा, तो ये बताओ कि तुम किसके पुत्र हो? कौन के सुत, किसके पुत्र हो? बाली के। अब यहाँ संवाद योजना देखने लायक है। छोटे छोटे संवाद हैं और बिल्कुल स्वाभाविक वास्तविक लगते हैं, और जितना छोटा प्रश्न अंगद का जवाब भी वैसा का वैसा ही। जब रावण ने पूछा कौन के सुत, तो जवाब भी उतना ही बाली के, कि हम बाली के पुत्र हैं। तो प्रभावशाली संवाद योजना है। वह कौन बाली? तो फिर रावण पूछ रहा है कि कौन बाली, बाली कौन है? जबकि रावण जानता है बाली को, लेकिन फिर भी ये कूटनीतिक बातचीत जब दो राज्यों के मध्य होती है तो जानबूझकर अनजान बनने की कोशिश है रावण की कि कौन बाली, बाली कौन है मैं नहीं जानता। तब बाली के बारे में बताते हुए अंगद उत्तर दे रहे हैं, न जानिए, प्रश्नवाचक, न जानिए, क्या नहीं जानते?
अच्छा, बाली को नहीं जानते? अब आगे जो जवाब दे रहा, कांख चापी तुम्हें जो सागर सात नाथ बखानिए। अच्छा, तुम नहीं जानते बाली को, मैं बता देता हूँ। बाली वो है जिसने कांख चापी तुम्हें, तुम्हें अपनी कांख में दबाकर सो जो सागर सात नाथ बखानिए, सात सागरों को या सात समुद्र में जिसने स्नान किया था। बाली वह है जिसने तुम्हें अपनी कांख में दबा करके इस इन सात समुद्रों में स्नान किया था। अब यहाँ एक अंतर कथा है, एक प्रसंग है। अंगद बाली के बारे में बता रहा है कि बाली की अंतरकथा इस उत्तर में है। बाली जो था और रावण, इन दोनों का प्रसंग पूर्व की घटना है। रावण जो था उसने विश्व विजय की कामना से बाली को युद्ध में ललकारा था। अब बाली भी शिव भक्त था और रावण भी शिव भक्त था, लेकिन बाली जो था उसको ऐसा आशीर्वाद था कि उससे जो भी लड़ने आता था उसका आधा बल बाली में समाहित हो जाता था, इसलिए बाली की जीत अवश्यंभावी थी। बाली हर बार जीतता था। जब रावण बाली को युद्ध के लिए ललकारता है, उस समय बाली जो था वो शिव साधना में लीन था, तो उसने मना किया, मैं अभी युद्ध नहीं कर सकता, मगर रावण नहीं माना। तो बाली और रावण के मध्य जो युद्ध हुआ, बाली ने रावण को अपनी कांख में दबा लिया और दबाकर अपनी साधना में महासागरों में स्नान किया। इस संसार के जो सात महासागर हैं उनमें उसने स्नान किया। ये उसकी साधना का रूप था। और इस सात स्नान में लगभग उसे छह महीने बीत गए और तब तक उसने रावण को अपनी कांख में दबाए रखा। ये वही अंतरकथा कथा है, उसी की तरफ अंगद संकेत कर रहा है और रावण को कह रहा है कि तुम बाली को नहीं जानते, बाली वह है जिसने तुम्हें अपनी कांख में दबा करके सात महासागरों में स्नान किया था, वही बाली है और उस बाली का पुत्र मैं हूँ। तब रावण फिर पूछता है, हैं कहाँ वह वीर?
अब उसके बारे में फिर पूछ रहा है कि वह वीर कहाँ है? अच्छा वो बाली तो वो बाली, वह वीर अब कहाँ है? रावण जानता है लेकिन जानबूझकर अनजान बन रहा है, फिर भी पूछ रहा है कि वह कौन, वह वीर कहाँ है अब? अंगद देवलोक बताइयो। तो अंगद ने बताया कि वो देवलोक चले गए हैं, स्वर्गवासी हो गए हैं। क्यों गयो? तो फिर पूछ रहा है रावण कि क्यों गयो, स्वर्ग में क्यों गया, देवलोक क्यों गया? रघुनाथ बान विमान बेटी सिधाइयो। तब अंगद फिर जवाब दे रहे हैं कि वह बाली जो हैं वो रघुनाथ के बाण रूपी विमान पर बैठ करके सिधार गए हैं, स्वर्ग में सिधार गए। रघुनाथ के बाण रूपी विमान पर बैठकर, रघुनाथ के यानी राम के बाण से स्वर्गवासी हुए थे, तो उसको व्यंग्यात्मक तरीके से कह रहा है कि रघुनाथ के बाण रूपी विमान पर बैठ करके स्वर्ग सिधार गए। अब इसके बाद फिर आगे पूछ रहा है रावण लंक नायक को। अब फिर यहाँ बात बदल दी रावण ने, क्योंकि रावण को लग रहा था कि मैं बातचीत में पिछड़ रहा हूँ, मैं हार रहा हूँ बातों से, इसलिए उसने फिर प्रसंग बदला और फिर जो पूर्व पद में जब अंगद ने अपना परिचय दिया कि मैं जाति से वानर लंक नायक दूत और अंगद नाम है, ऐसा जब परिचय उसने दिया था, उस प्रसंग लंक नायक दूत जब उसने कहा था, उस प्रसंग को, उस बात को अब रावण ने पकड़ा है और वो पूछ रहा है कि लंक नायक को, लंक नायक को, उस बात को पकड़ा है अब रावण ने। और रावण पूछ रहा है कि अच्छा ये बताओ, तुमने बताया कि तुम लंक नायक के दूत हो, तो वो लंक नायक कौन है? तब फिर जवाब दे रहे हैं अंगद विभीषण कि वह लंक नायक विभीषण है और मैं उसका दूत हूँ। अब फिर आगे बोलते हैं कि देवदूषण को दहे, वो लंक नायक विभीषण है और विभीषण कौन है ये भी मैं तुम्हें बता देता हूँ कि विभीषण वो हैं जो देवदूषण को दहे, देवों को दूषण करने वाले यानी पीड़ित करने वाले को दहे, दहे यानी जलाने वाला। विभीषण देवताओं के को पीड़ित करने वाले को जलाने वाला है। तो यहाँ कहने का तात्पर्य यह है कि रावण जो है वो देवताओं को पीड़ित किया रावण ने, और देवताओं को पीड़ित करने वाला रावण तो देवदूषण रावण है, और रावण को जलाने वाला है विभीषण, क्योंकि रावण ने ही विभीषण को लंका से अपमानित करके भगा दिया था और विभीषण राम की के शरण में चला जाता है और अब राम जो हैं विभीषण की सहायता करते हुए अब लंका पर चढ़ाई कर रहे हैं। इसी बात को लेकर अब कह रहा है कि लंक नायक विभीषण हैं और मैं उसी विभीषण का दूत बन के यहाँ आया हूँ, और विभीषण जो हैं वो देवताओं को पीड़ित करने वाले को जलाने वाले हैं। तब आगे फिर पूछ रहे हैं रावण, मोही जीवित हो ही क्यों? फिर पूछते हैं कि मोही जीवित हो ही क्यों, मेरे जीवित रहते हुए वो कैसे लंक नायक है? जब अंगद ने विभीषण को लंका का नायक बताया तो रावण फिर कह रहा है कि मेरे जीवित रहते हुए वो लंका नायक कैसे? लंका नायक तो मैं हूँ, मेरे जीवित रहते वो कैसे हो सकता? तब वापस जवाब आता है अंगद का, जग तो ही जीवित को कहे, इस संसार में तुम्हें जीवित कौन कहता है? यानी तुम्हें तो कोई जीवित मानता ही नहीं। मोही को जग मारिए। तब रावण फिर कह रहा है मुझे को यानी कौन जग मारिए, इस संसार में कौन मारने वाला है मुझे? इस संसार में ऐसा है कौन जो मुझे मारेगा या मुझे मारने वाला है? मुझे कौन मार सकता है? तो इसका जवाब देता है अंगद, दुर्बुद्धि तेरी ये जानी, तेरी दुर्बुद्धि जान ले, यानी तुझे मारने वाला कोई नहीं, तेरी ही दुर्बुद्धि है, तेरी दुर्बुद्धि के कारण ही तू मरेगा, ऐसा जवाब है। अब यहाँ व्यंग्य इस प्रकार है कि रावण ने अपनी दुर्बुद्धि से सीता का हरण करके, सीता पर कुदृष्टि डाल करके जो पाप किया है उसके कारण ही रावण का संहार होगा, इसलिए रावण का संहार उसकी दुर्बुद्धि ही करेगी। तो उधर इशारा कर रहा है अंगद, तो दुर्बुद्धि तेरी जानी, तुझे मारने वाला इस संसार में तेरी ही दुर्बुद्धि है। तो फिर रावण प्रश्न पूछता है, कौन बात पठाइयो, कौन बात पठाइयो कहे वीर बेगी बखानिए। अब सारी बातचीत में सारी कूटनीतिक जो वार्तालाप हुई है रावण और अंगद में, उसमें रावण अपने आप को पिछड़ता हुआ देख रहा है। रावण को लग रहा है कि इस बातचीत में भी अंगद जीत रहा है, तो रावण जल्दी जल्दी से अब उस प्रसंग को मोड़ते हुए अब पूछ फिर पूछता है कि कौन बात पठाइयो कह वीर बेगी बखानिए। अच्छा अच्छा ठीक है, अब ये बताओ कि कौन बात पठाइयो, पठाइयो यानी भेजना, भेजा है। कही वीर, हे वीर बेगी बखानिए, जल्दी बताओ कि तुम्हें किस बात के लिए भेजा गया है। कौन बात पठाइयो, तुम्हें यहाँ क्यों भेजा गया है, किस बात के लिए भेजा गया है। कही वीर, वीर जल्दी कहो, बेगी यानी जल्दी, बखानिए जल्दी बताओ, अब देर मत करो, जल्दी से बता दो तुम्हें किस बात के लिए भेजा है। अब यहाँ पर जल्दी से रावण प्रसंग को बदल करके, क्योंकि कूटनीतिक वार्तालाप में भी रावण हारते हुए पा रहा है अपने आप को, तो वो जल्दी से ये बात कह देता है। तो यहाँ प्रसंग में जो बातचीत, जो संवाद योजना है, बहुत ही प्रभावशाली, छोटे-छोटे संवादों में और बहुत स्वाभाविक और वास्तविक से लगते हुए प्रभावशाली संवाद प्रस्तुत किए हैं कवि केशवदास ने। और संवाद योजना में ही केशवदास सर्वाधिक प्रसिद्ध कवि कहे जाते हैं। धन्यवाद। आगे का प्रसंग हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे।